स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। स्टूडेंट्स, Prelims 2024 के पर्सपेक्टिव से ये जो टॉपिक्स हैं वो इम्पोर्टेंट हैं, इनको आपको डिटेल के अंदर प्रिपेयर करना है। आप देखिए कि फर्स्ट टॉपिक है वाइट फॉस्फोरस के बारे में। इजराइल के द्वारा जब गाजा स्ट्रिप के ऊपर काउंटर अटैक किया गया था तो उस समय में वाइट फॉस्फोरस का जो यूज़ है आपको न्यूज़ के अंदर देखने के लिए मिलेगा। आप देखिए कि वाइट फॉस्फोरस का जो बेसिक प्रॉपर्टीज है उनके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। क्या इसका कलर वाइट कलर में हुआ करता है जिसकी वजह से इसको वाइट फॉस्फोरस के रूप से जानते हैं। ऑक्सीजन के साथ जब रिएक्ट करता है वाइट फॉस्फोरस तो क्या इग्नाइट फॉर्म के अंदर में ये कन्वर्ट होगा, इसके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। इसके अलावा आप देखिए कि इसके जो बेसिक यूजेज हैं, क्या डिफेंस फोर्सेज के द्वारा वाइट फोर्स, वाइट फॉस्फोरस को यूज किया जाता है डार्क के समय में, जो ऑपरेशन हैं उसको कैरी आउट करने के समय में, और किस एरिया के अंदर इसका जो यूज़ है वो आपको देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि आपसे थ्री टाइप के जो यूजेज हैं वो बता दिए जाएंगे। क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा कि वाइट फॉस्फोरस का यूज़ है वो किस किस एरिया के अंदर किया जाता है। और स्टूडेंट्स, इजराइल की जो डिफेंस फोर्सेज है उनके द्वारा इसको यूज़ किया गया, इस तरीके के जो एलिगेशंस है वो देखने के लिए मिले थे। तो क्या वाइट फॉस्फोरस को वॉरफेयर का जो एक्टिविटी है उसके अंदर में यूज किया जा सकता है, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी यहाँ पे रीड करना है। तो ये वाइट फॉस्फोरस के बारे में है। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें तो गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है 15 अगस्त के समय जिसको स्टार्ट किया गया था, लखपति दीदी इनिशिएटिव है। आप देखिए कि मिनिस्ट्री ऑफ जो रूरल डेवलपमेंट है, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट का ये इनिशिएटिव आपको देखने के लिए मिलेगा। वुमेन्स के जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं उनको यहाँ पे जो स्किल ट्रेनिंग है वो प्रोवाइड किया जाएगा, जिससे कि उनके द्वारा ईयरली बेसिस पे 1 लाख का जो जनरेशन है वो कैरी आउट किया जा सके। आप देखिए कि आपसे एक जो स्टेटमेंट पूछ लिया जाएगा कि ये लखपति दीदी जो कॉन्सेप्ट है इसके थ्रू में क्या वुमेन्स को 1 लाख का जो फाइनेंशियल असिस्टेंस है वो यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप देखिए कि कोई भी मॉनिटरी बेनिफिट है वो आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा इस इनिशिएटिव के थ्रू में। उनको जो स्किल ट्रेनिंग है वो दिया जाएगा, बट आप देखिए कि आपको उनका स्किल ट्रेनिंग इस तरीके से किया जाए कि 1 लाख वो पर, पर ईयरली बेसिस पे वो कमा सकें। तो ये लखपति दीदी इनिशिएटिव है जिसका टारगेट कंटिन्यूअस न्यूज़ के अंदर में है लास्ट 1 ईयर से, तो आपको इसको भी प्रिपेयर करना चाहिए किस मिनिस्ट्री के अंडर में है, क्योंकि आप देखिए कि स्किल डेवलपमेंट है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, तो आपको ये बेसिक जो मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट वो आपको इसका पार्ट देखने के लिए मिलता है। तो लखपति दीदी इनिशिएटिव को डिटेल के अंदर प्रिपेयर करना है। वाइट फॉस्फोरस के बारे में एफडीआई जो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ये किस वजह से न्यूज़ के अंदर था, स्पेस सेक्टर के अंदर जो एफडीआई है उसको अलाउ किया गया। तो स्टूडेंट्स आपको यहाँ पे जानकारी होना चाहिए, कुछ दिन पहले हमने हमारे Telegram Channel के ऊपर भी एक क्वेश्चन को प्रैक्टिस किया था कि जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है किस किस सेक्टर के अंदर अलाउ नहीं है, और अगर 100% किसी सेक्टर के अंदर या क्रिटिकल जो सेक्टर्स हैं जहाँ पे इसको अलाउ किया गया है तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग में एक बोर्ड भी आपको देखने के लिए मिलेगा कि उसके अप्रूवल के थ्रू ही इसका जो इन्वेस्टमेंट है उसको यहाँ पे अलाउ किया जाता है। तो आपको किस किस सेक्टर के अंदर एफडीआई है, कौन कौन से ऐसे सेक्टर हैं जहाँ पे एफडीआई को अलाउ नहीं किया गया है, क्या इंश्योरेंस के सेक्टर के अंदर एफडीआई है या नहीं है, इस तरीके से आपको रीड करना है स्टूडेंट्स। इसके अलावा आप देखिए कि जो चिट फंड का एरिया है और भी काफ़ी कुछ ऐसे एरियाज है जहाँ पे एफडीआई है उसको अलाउ नहीं किया गया है, उसके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। तो एफडीआई का जो प्रोसेस है स्पेस सेक्टर के अंदर इसको अलाउ किया गया था, तो इसी वजह से ये न्यूज़ के अंदर था। नेक्स्ट आप देखिए कि जो रेयर अर्थ मेटल्स हैं उनके ऊपर जो रॉयल्टी है गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे जो रॉयल्टी है उसको लगाने के बारे में डिस्कस किया गया था, जिसपेशली अगर हम बात करें नियोबियम नाम का जो rare earth metal, rare earth element है उसके रिगार्डिंग में। तो ये रेयर अर्थ जो एलिमेंट्स हैं इनके पर्सपेक्टिव से आपको काफ़ी बार न्यूज़ के अंदर देखने के लिए मिलता है, एग्जाम के अंदर भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। और अगर हम डिस्कस करें स्टूडेंट्स लिथियम के पर्सपेक्टिव से, तो आप देखिए कि लिथियम का तो हमारे यहाँ पे जो रियासी डिस्ट्रिक्ट है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में, जो रियासी डिस्ट्रिक्ट है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में, वहाँ पे इसके जो डिपॉजिट्स हैं वो भी मिले हैं। लिथियम ट्रायंगल के बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए, जो अर्जेंटीना है, अर्जेंटीना के अलावा आप देखिए कि बोलीविया है, आप देखिए कि चिली है, ये थ्री कंट्रीज है वहाँ पे इंडिया के द्वारा इन्वेस्टमेंट भी कैरी किया गया है, अभी रिसेंटली एग्रीमेंट्स भी साइन किए गए हैं। तो लिथियम के जो प्रोडक्शन के रिगार्डिंग में जो लिथियम ट्रायंगल है उसके जो तीन कंट्रीज हैं अर्जेंटीना, बोलीविया, चिली, ये लैटिन अमेरिका के अंदर सिचुएटेड हैं, तो उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आप देखिए कि सरिस्का टाइगर रिजर्व कब न्यूज़ के अंदर था, दिसंबर के मंथ के समय ये न्यूज़ के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा। क्यों ये न्यूज़ के अंदर था स्टूडेंट्स? क्योंकि यहाँ से एक टाइगर है जो बेसिकली आपको जो सदर्न पार्ट ऑफ हरियाणा है, मेवात का जो रीजन है, राजस्थान के अंदर अलवर का जो रीजन है, वहाँ पे उसका जो मूवमेंट है वो देखने के लिए मिला था। काफ़ी ट्वेंटी डेज थर्टी डेज के आसपास ये जो टाइगर है वो न्यूज़ के अंदर में था स्टूडेंट्स। अगर हम सरिस्का टाइगर रिजर्व के बारे में बात करें तो राजस्थान का जो अलवर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे ये सिचुएटेड है। इसके अलावा आप देखिए कि जो सरिस्का जो टाइगर रिजर्व है इसके बारे में आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। अरावली जो माउंटेन हिल्स का जो पार्ट है उसी एरिया के अंदर ये सिचुएटेड है। क्या यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा माइनिंग का जो एरिया अलाउ है उस एरिया के अंदर में, क्योंकि अरावली के अंदर जो माइनिंग के रिगार्डिंग में जो पेटिशंस है वो भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर फाइल किया गया था, तो वो भी आपको न्यूज़ के अंदर देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स अरावली का जो इंपॉर्टेंस है, अरावली का जो हाईएस्ट पीक है, सपोज कीजिए राजस्थान है तो अरावली के द्वारा वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान का जो डेजर्ट एरिया है उसको आप देखिए कि कंट्रोल किया जाता है, उसको ईस्टर्न पार्ट के अंदर स्प्रेड करने से रोका जाता है। इसके अलावा आप देखिए कि जो ड्राई विंड्स जो पाकिस्तान अफगानिस्तान से जो ड्राई विंड्स आ सकती हैं जो दूसरे एरिया के अंदर इम्पैक्ट कर सकती हैं, क्रॉप का जो प्रोडक्शन है उसको इम्पैक्ट कर सकती हैं, तो उसको भी रोका जाता है। यहाँ पे अरावली के द्वारा ड्राई विंड्स को रोकने के अंदर भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया जाता है। हाईएस्ट पीक क्या है? गुरु शिखर हाईएस्ट पीक है। गुरु शिखर हाईएस्ट पीक है, 1722 मीटर का ये हाइट पे है।
दिल्ली तक इसका एक्सटेंशन आपको देखने के लिए मिलता है। गुजरात से दिल्ली तक एक्सटेंशन है, जो हमारा रायसीना हिल्स का जो एरिया है, जहाँ पे रायसीना डायलॉग आपने काफ़ी बार सुना होगा। तो आप देखिए कि रायसीना हिल्स तक यहाँ पे इसका एक्सटेंशन है, किसका, अरावली हिल्स का। तो सरिस्का टाइगर रिजर्व उसी के अंदर सिचुएटेड है। ट्रांसलोकेशन ऑफ टाइगर के पर्सपेक्टिव से अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट टाइम किसी रिजर्व के अंदर में या प्रोटेक्टेड एरिया के अंदर सक्सेसफुली जो ट्रांसलोकेशन ऑफ टाइगर है वो यहीं पे ही सरिस्का के अंदर ही देखने के लिए मिला था। तो ये सरिस्का के बारे में है, इसको डिटेल के अंदर आप रीड करना। राजस्थान के अंदर और भी काफ़ी सारे टाइगर रिजर्व हैं जिसके अंदर आपको रणथंबोर देखने के लिए मिलता है, मुकुंदरा हिल्स है, रामगढ़ विषधारी नाम का एक टाइगर रिजर्व है वो सिचुएटेड है। आप देखिए कि करंट अकाउंट डेफिसिट आपको मैक्सिमम समय देखने के लिए मिलता है, बट इसका जो डेफिसिट है वो डिक्लाइन डिक्लाइन के अंदर आया था, काफ़ी कम जो नैरो मार्जिन है वो देखने के लिए मिला। तो करंट अकाउंट के जो कंपोनेंट्स हैं, करंट अकाउंट के जो कंपोनेंट्स हैं, सर्विसेज हैं, इन्वेस्टमेंट है, ये जो कंपोनेंट्स हैं इनके बारे में आप रीड करना। एक्सपोर्ट के अंदर में क्या-क्या कंपोनेंट हैं, इंपोर्ट के सेक्टर के रिगार्डिंग जो आपको डिफरेंट डिफरेंट इसके कंपोनेंट्स हैं उसको आपको रीड करना है करंट अकाउंट डेफिसिट के। इकोनॉमी में बेसिक्स क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपको कुछ कंपोनेंट्स के नेम दे दिए जाएंगे, क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा। करंट अकाउंट का जो डेफिसिट के अंदर इसका, इसका यहाँ पे रोल है, या आप देखिए कि करंट अकाउंट के अंदर में कौन-कौन से यहाँ पे कंपोनेंट्स हैं जिसको कि करंट अकाउंट के अंदर हम काउंट करते हैं। मिडिल ईस्ट के कुछ कंट्रीज हैं, वेस्ट एशिया के कुछ कंट्रीज हैं जो न्यूज़ के अंदर थे। कतर क्यों न्यूज़ के अंदर था, इंडियन नेवी के जो ऑफिसर्स हैं उनका वहाँ पे आप देखिए कि उनको सज़ा दे दिया गया था एक केस के अंदर में कि उनके द्वारा एस्पियोनेज है, वहाँ का इन्फॉर्मेशन शेयर किया गया किसी दूसरे कंट्री के साथ में, तो इस वजह से कतर न्यूज़ के अंदर में था। तो कहाँ पे ये जो कतर है वो सिचुएटेड है, क्या पर्शियन गल्फ के अंदर है या गल्फ ऑफ ओमान के अंदर है, उसके बारे में आपको रीड करना है, इसके लोकेशन को रीड करना है। और आप देखिए कि जो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल है, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का जो मेंबर है वो भी आपको कतर देखने के लिए मिलेगा, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है स्टूडेंट्स, रियाद के अंदर हेडक्वार्टर है। 1981 के स-, वन के समय इसको क्रिएट किया गया था। सिक्स जो कंट्रीज है इसका पार्ट है गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का सिक्स कंट्रीज जो पार्ट है वो आपको देखने के लिए मिलता है। ईरान उसका पार्ट नहीं है स्टूडेंट्स, ये भी आपको जानकारी होना चाहिए। ईरान आप देखिए कि कंटिन्यूस न्यूज़ के अंदर क्यों है, एक तो इसका सिस्तान जो बलूचिस्तान का एरिया है, सिस्तान बलूचिस्तान जो प्रोविंस है, जो जहाँ पे चाबहार पोर्ट सिचुएटेड है, चाबहार पोर्ट को अभी रिसेंटली अप्रैल या मई के मंथ के समय में आप देखिए कि उसका रिवाइव एग्रीमेंट है उसको यहाँ पे मोर टेन ईयर के बेसिस पे साइन किया गया है। रिसेंटली आप देखिए कि ईरान इस वजह से भी न्यूज़ के अंदर है, वहाँ के प्रेसिडेंट का जो, अ, प्लेन क्रैश के अंदर में डेथ आपको देखने के लिए मिलता है, तो उस वजह से भी न्यूज़ के अंदर है। सिस्तान बलूचिस्तान के एरिया से इनके द्वारा पाकिस्तान के बलूचिस्तान के अंदर अटैक किया गया था, तो बलूच पीपल्स का जो एरिया है जो पाकिस्तान के अंदर भी है, अफगानिस्तान का भी सदर्न पार्ट है, और आप देखिए कि ईरान का भी जो साउथ ईस्टर्न पार्ट है वहाँ पे आपको बलूचिस्तान देखने के लिए मिलेगा, तो इस वजह से ईरान न्यूज़ के अंदर है। आपको थ्री जो वाटर बॉडीज है उनके बारे में जानकारी होना चाहिए, जो कैस्पियन सी है, जो हमारा कैस्पियन सी है, जो आपका हमारा यहाँ पे गल्फ ऑफ ओमान है, पर्शियन गल्फ का एरिया है, सभी से वो एरिया अपना शेयर किया जाता है ईरान के द्वारा। यूनाइटेड अरब अमीरात से आप देखिए कि हमारे द्वारा बेसिकली इनके साथ में एक एग्रीमेंट है उसको साइन किया गया था। इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से भी इसका इम्पोर्टेंस आपको देखने के लिए मिलता है। तो यूएई का जो लोकेशन है वो आपको रीड करना है। स्ट्रेट ऑफ होर्मुज के बारे में भी पता करना है, जहाँ पे ईरान के द्वारा एक कार्गो वेसल को सीज कर लिया गया था। आप देखिए कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज जो Gulf of Oman and Persian Gulf को कनेक्ट करता है। हाँ, नेक्स्ट अगर हम बात करें यूरोपियन जो फ्री ट्रेड एसोसिएशन के कुछ कंट्रीज हैं इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। आउटसाइड ईयू आपको इनका जो प्रेजेंस है वो देखने के लिए मिलता है। इंडिया के साथ में एक एग्रीमेंट इनके द्वारा साइन किया गया, इन्वेस्टमेंट के बारे में डिस्कस किया गया और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के बारे में भी डिस्कस किया गया है फर्स्ट टाइम किसी एग्रीमेंट के थ्रू में। यहोवा विटनेस नाम के जो आपके क्रिश्चियनिटी के अंदर ही आपको एक सेक्शन देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कि आपको इनके बारे में रीड इस वजह से करना है कि इनका एक कैंप है, वहाँ पे ब्लास्ट का जो न्यूज़ है वो सामने आया था केरल के अंदर में। और आप देखिए कि यहोवा जो विटनेस है वो किसके द्वारा स्टार्ट किया गया, किसके द्वारा इसको स्टार्ट किया गया, कहाँ पे इसका डोमिनेशन है, और आप देखिए कि इनके द्वारा जो जीसस है उनको क्या माना जाता है, क्या उनको एज ए गॉड के रूप से वर्शिप किया जाता है या डिफरेंट वे के अंदर में इनका वर्शिप देखने के लिए मिलता है यहोवा विटनेस का, ये आपको रीड करना है। बेथलेहम नाम का एक जगह है इजराइल के अंदर ही, आप देखिए कि जहाँ पे जीसस का जो बर्थ है वो आपको देखने के लिए मिलता है। ये प्लेस इनिशियल वे में जब गाजा के, जब गाजा के अंदर में जो हमास है उसके द्वारा अटैक किया गया था तो उस समय में ये प्लेस न्यूज़ के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है। कुछ इंडियन ओरिजिन के जो पर्सनस हैं, जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया से जो पर्सनस हैं उनको बेसिकली यहाँ पे इजराइल के द्वारा जो सिटीजनशिप ग्रांट किया जाता है, ये जो पर्सनस है वो भी न्यूज़ के अंदर में थे स्टूडेंट्स यहीं बेथलेहम की वजह से। तो इन सभी को आपको डिटेल के अंदर प्रिपेयर करना है। आप देखिए कि वही टॉपिक्स हैं जिनको बार-बार हमने न्यूज़पेपर के डिस्कशन के अंदर रीड किया है, डिटेल अंदर इनको प्रिपेयर कीजिए। यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन के जो कंट्रीज हैं उनका जो लोकेशन को एक बार ज़रूर से देखिए, स्विट्ज़रलैंड कहाँ पे सिचुएटेड है, और जो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज हैं उनके बारे में कौन ऐसे कंट्री हैं जो यूरो, यूरोपियन यूनियन का जो पार्ट है उसके रूप से आपको नहीं देखने के लिए मिलेंगे। तो this is all about the important topics के डिस्कशन के बारे में जिनके बारे में हमने डिस्कस किया। Thank you students, thank you very much.